Audio Jungle.
नमस्कार साथियों, agrians classes में आप सभी का स्वागत है। हमारा टॉपिक रहेगा रसायन विज्ञान। जेट के पेपर में रसायन विज्ञान के कुल तीस क्वेश्चन आते हैं, तीस, जिसको तीन भागों में डिवाइड करके हम पढ़ेंगे। तीन भागों में organic chemistry, organic chemistry, inorganic chemistry और फिजिकल Chemestry. तीन भागों में डिवाइड करके पढ़ेंगे Chemestry को। तीन भागों के दस दस क्वेश्चन आते हैं। ऑर्गेनिक के दस क्वेश्चन आएंगे, इनऑर्गेनिक के भी दस आएंगे और फिजिकल Chemestry के भी दस क्वेश्चन आएंगे। आपके जेट के सिलेक्शन के लिए ऑर्गेनिक Chemestry, फिजिकल Chemestry और इनऑर्गेनिक Chemestry तीनों का बहुत ही बड़ा योगदान है, क्योंकि agriculture का स्टूडेंट्स Chemestry के ये टॉपिक्स इलेवंथ और ट्वेल्थ में नहीं पढ़ पा रहा है, इसलिए आज हम स्टार्ट करेंगे इनऑर्गेनिक Chemestry. इसका फर्स्ट टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टिंग, परमाणु तथा परमाणु की संरचना, एटम तथा एटॉमिक स्ट्रक्चर। चलो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक्स, परमाणु तथा परमाणु की संरचना। इसे पढ़ने से पहले हमें एक डेफिनेशन आती है कि पदार्थ क्या होता है। पदार्थ क्या होता है, जिसको इंग्लिश में बोलते हैं मैटर। मैटर हर वो वस्तु जो स्थान घेरती है, जिसका क्या होता है, मास, द्रव्यमान होता है, उसे हम क्या बोल सकते हैं, पदार्थ या मैटर। कोई भी वस्तु जो स्थान घेरती है और जिसका द्रव्यमान होता है, मास होता है, उसे हम क्या बोल सकते हैं, पदार्थ। जैसे ये पेन है, इसका द्रव्यमान होता है और मास है, हम इसको क्या बोल सकते हैं, द्रव्य या पदार्थ। पदार्थ हर वो वस्तु होती है जो स्थान घेरती है और जिसका द्रव्यमान होता है। पेन, पेंसिल, रबड़ कुछ भी ले सकते हो, कंकड़ पत्थर, जिसका द्रव्यमान होता है और जो स्थान घेरती है उसे हम क्या बोल सकते हैं, पदार्थ। पदार्थ के बाद में हमें बताना है परमाणु क्या होता है। तो परमाणु क्या होता है इसके बारे में सबसे पहले महर्षि कणाद ने बताया कि हम किसी भी पदार्थ को किसी भी पदार्थ को लगातार विभाजित करने से अंततः हमें जो पार्टिकल्स प्राप्त होता है उसे उसने क्या नाम दिया दिया परमाणु। किसने कहा? महर्षि कणाद ने। क्या कहा कि पदार्थ के लगातार विभाजन से किसी भी पदार्थ को हम तोड़ते जाएं तोड़ते जाएं उसके टुकड़े करते जाएं तो लास्ट में हमें क्या जो पार्टिकल्स मिलता है जिसको आगे हम विभाजित नहीं कर सकते, अर्थात जिसके हम टुकड़े नहीं कर सकते, उसे उसने क्या बोल दिया, परमाणु। ये बात किसने बोली? महर्षि कणाद ने। क्या बात बोली कि पदार्थ के लगातार विभाजन से अंततः क्या प्राप्त होता है, परमाणु। परमाणु एक ग्रीक भाषा का शब्द है। कौन सी भाषा का? ग्रीक भाषा का। कौन सी भाषा का शब्द है? ग्रीक भाषा का। और जिसमें एटॉमिक्स का अर्थ होता है, एटॉमिक्स का अर्थ होता है न काटे जा सकते हैं, अर्थात जिसको हम आगे नहीं काट सकते, जिसका विभाजित नहीं कर सकते, और अविभाज्य भी बोल सकते हैं। Atomic, non divisible, non divisible, डिविजिबल जिसको विभाजित नहीं किया जा सकता उसको क्या बोला? परमाणु। कौन सी भाषा में? ग्रीक भाषा में। इसके बाद में डाल्टन नाम का साइंटिस्ट आया था, उसने परमाणु के बाद में कुछ बिंदु दिए थे, महत्वपूर्ण तथ्य, जिसे डाल्टन का सिद्धांत बोलते हैं, डाल्टन का परमाणु सिद्धांत। नंबर एक बात उसने बोली कि पदार्थ, कोई भी पदार्थ छोटे छोटे पार्टिकल के मिलने से बना है। कोई भी पदार्थ जो छोटे छोटे पार्टिकल मिलकर एक बड़े पदार्थ को बनाते हैं और उन्हीं पार्टिकल्स या कण को नाम क्या दे दिया इसने? परमाणु। क्या नाम दे दिया? परमाणु। किसने नाम दिया परमाणु? डाल्टन ने। किसको कहा कि कोई भी पदार्थ जो छोटे छोटे कणों से मिलकर बना होता है और उसे क्या नाम दे दिया? परमाणु। किसने? डाल्टन ने। क्या कहा कि पदार्थ के छोटे छोटे अविभाजित, जिसको आगे विभाजित नहीं किया जा सकता, जिसको आगे नहीं तोड़ा जा सकता, उसे हम क्या बोलते हैं? परमाणु। ये बात किसने बोली? डाल्टन ने। फिर इसने कहा कि कोई भी पदार्थ या परमाणु एक तत्व के सभी परमाणु कैसे होते हैं? सेम होते हैं। इसने क्या बोला कि एक तत्व के सभी परमाणु क्या होते हैं? समान होते हैं, और अलग अलग तत्वों के सभी परमाणु क्या होते हैं? अलग अलग होते हैं। ये बात किसने बोली? डाल्टन ने। क्या बात बोली कि एक तत्व के सभी परमाणु किसमें? आकार में, आकृति में, साइज में क्या होते हैं? समान होते हैं, और अलग अलग तत्वों के परमाणु के गुणधर्म कौन? आकार, आकृति, साइज, रंग क्या होते हैं? अलग अलग होते हैं। ये बात किसने बोली? डाल्टन ने। क्या उन नंबर एक नंबर बोली कि पदार्थ छोटे छोटे अविभाजित कणों से मिलकर बना होता है, जिसे क्या बोलते हैं? परमाणु। एक तत्व के सभी परमाणु क्या होते हैं? समान होते हैं, और अलग अलग तत्वों के परमाणु अलग अलग गुणधर्म होते हैं। कौन कौन से गुणधर्म? आकार, आकृति, रंग, तरंगदैर्ध्य, घनत्व, ये सब कैसे होते हैं? अलग अलग होते हैं। ये बात किसने बोली? डाल्टन ने। डाल्टन का तीसरा पॉइंट था कि दो या दो से अधिक दो या दो से अधिक तत्वों के परमाणु तत्वों के परमाणु सरल अनुपात में मिलकर किसका बनाते हैं? संयोजित होकर क्या बनाते हैं? यौगिक। दो या दो से, आप इसको एग्जांपल से समझ सकते हैं, जैसे पानी, वाटर, जिसका फॉर्मूला होता है एच टू ओ, ये किन से मिलकर बना होता है? एक हाइड्रोजन, दूसरा ऑक्सीजन। दो या दो से अधिक तत्व हो गए, दो तत्व हो गए, कौन कौन से? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के परमाणु, हाइड्रोजन का परमाणु और ऑक्सीजन का परमाणु दोनों सरल अनुपात में होते हैं, भिन्नांक में नहीं होते, टू पॉइंट वन नहीं होगा या वन पॉइंट वन नहीं होगा, दोनों सरल अनुपात में होंगे। कौन सा अनुपात है इनमें? टू अनुपात वन। किस किस का? हाइड्रोजन का और ऑक्सीजन का। हाइड्रोजन कितने? दो, ऑक्सीजन कितना है? एक। इसको क्या बोल दिया? यौगिक। इसको क्या बोल दिया? यौगिक। किसने बोला यौगिक? डाल्टन ने। किसने? डाल्टन ने। क्या कहा कि दो या दो से अधिक तत्वों के परमाणु सरल अनुपात में संयोजक होकर किसका निर्माण करते हैं? यौगिक का।
तीसरी बात, चौथी बात बोली थी कि किसी भी भौतिक और रासायनिक परिवर्तन के द्वारा परमाणु को न तो हम उत्पन्न कर सकते हैं और नहीं नष्ट कर सकते हैं। किसने कहा? डाल्टन ने कहा कि कोई भी भौतिक और रासायनिक प्रक्रम से हम परमाणु को उत्पन्न या नष्ट नहीं कर सकते। इस नियम की कुछ कमियां रहेगी। ये परमाणु के स्थिति स्थायित्व और उसकी स्ट्रक्चर संरचना के बारे में नहीं बता सका। ये ये भी नहीं बता सका कि परमाणु स्थायी है तो क्यों है और उसमें स्पेक्ट्रमी रेखाएं मिलती है उसके बारे में नहीं बता सका। इसलिए इस नियम में कुछ कमियां रह गई और उन कमियों को दूर करते हैं इस खुद के शिष्य थॉमसन, रेदरफोर्ड्स और बोर। कौन कौन? थॉमसन, बोर और रेदरफोर्ड्स। रेदरफोर्ड्स ये तीन वैज्ञानिक थे जो डाल्टन के शिष्य थे। इन्होंने अपने गुरु डाल्टन के नियमों में कुछ संशोधन किए, अर्थात उन कमियों को दूर किया और वो इस प्रकार थे। उसने कहा कि परमाणु अविभाजित नहीं होता है। किसने? थॉमसन, बोर और रेदरफोर्ड्स और अन्य वैज्ञानिक वैज्ञानिकों ने इनका साथ दिया। उन्होंने देखा कि परमाणु अविभाजित नहीं है, इसको हम छोटे पार्टिकल में और भी तोड़ सकते हैं। जबकि डाल्टन ने कहा कि परमाणु अविभाजित है, हम इसको आगे नहीं तोड़ सकते। लेकिन तोड़ के बताया किसने? थॉमसन, बोर और रेदरफोर्ड्स ने। उसने कहा कि हम उस उस परमाणु में कणों में प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन में विभाजित कर सकते हैं। किसको? परमाणु को। इसलिए परमाणु की प्रथम परिकल्पना दी थी डाल्टन ने, वो गलत हो गई। उसने कहा कि परमाणु अविभाजित है, लेकिन उसके ही शिष्यों ने थॉमसन और बोर रेदरफोर्ड्स ने बताया कि हम परमाणु को विभाजित कर सकते हैं। कौन से पार्टिकल में? प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन में। दूसरा संशोधन इसने क्या कि एक ही तत्व के सभी परमाणु समान नहीं हो सकते। किसने कहा? थॉमसन, रेदरफोर्ड, बोर ने कहा कि एक तत्व के सभी परमाणु समान नहीं हो सकते। कब समान नहीं हो सकते? समस्थानिकों में। समस्थानिक की डेफिनेशन में आगे पढ़ेंगे कि हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं। जो परमाणु एक ही है हाइड्रोजन, बट इसके परमाणु क्रमांक तो सेम होते हैं, लेकिन द्रव्यमान क्या होता है? अलग अलग होता है। तो एक ही तत्व के सभी परमाणु समान नहीं हो सकते। ये बात किसने बोली? डाल्टन के परमाणु मॉडल में संशोधन किया। तीसरा पॉइंट था कि भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु के गुण समान हो सकते हैं। कब? समभारिक में। समभारिक कौन होते हैं? जिनका भार समान होता है। दो अलग अलग तत्व होते हैं, तत्व कितने होते हैं? अलग अलग। परमाणु क्रमांक भी कितने होते हैं? अलग अलग, बट दोनों का भार क्या होगा? समान होगा। ये बात संशोधन की गई किसके नियम में? डाल्टन के नियम में। डाल्टन ने कहा कि भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु के गुणधर्म भिन्न भिन्न होते हैं, लेकिन इसने कहा कि समान भी हो सकते हैं। इनमें क्या समान दिख रहा है? इनका द्रव्यमान समान दिख रहा है। तो दोनों तत्व भी अलग अलग हैं, बट इनके गुणधर्म क्या है? समान है।
तीसरी डाल्टन की कमी थी कि उसने कहा कि एक परमाणु को उत्पन्न नहीं कर सकते, अर्थात किसी भी नाभिकीय अभिक्रियाओं के द्वारा परमाणु को उत्पन्न नहीं किया जा सकता और नष्ट भी नहीं किया जा सकता। लेकिन उसके संशोधन किया गया कि एक तत्व के परमाणु दूसरे तत्व के परमाणु में बदला जा सकता है। ये कब बदलते हैं? नाभिकीय अभिक्रियाओं में। ये डाल्टन के नियमों में संशोधन किया था। चौथी कमी थी, डाल्टन ये नहीं बताया, डाल्टन या, या डिफरेंस नहीं किया किसमें, परमाणु और अणु में। डाल्टन नहीं बता सका कि परमाणु क्या होता है और अणु क्या होता है। तो इसमें संशोधन किया गया किसके द्वारा? डाल्टन के शिष्य थॉमसन, बोर और रेदरफोर्ड के द्वारा। उसने कहा कि परमाणु मिलकर क्या बनाते हैं? अणु। दो या दो से ज़्यादा परमाणु मिलकर, जैसे हाइड्रोजन एक जैसे हाइड्रोजन एक परमाणु है, अगर ये अणु के रूप में होगा कैसे होगा? एच टू, दो हाइड्रोजन परमाणु आपस में मिल गए। ऑक्सीजन अणु के रूप में होगा तो कैसे होगा? ओ टू। इनको बोलते हैं द्वि परमाणु, दो परमाणु जुड़ते हैं। ऐसे सल्फर होता है वो आठ परमाणु जुड़ के बनाते हैं और इनको क्या बोलते हैं? अष्ट अणु के। डाल्टन पढ़ा था आपने कि डाल्टन नहीं बता सका कि परमाणु विभाजित है या अलग अविभाजित। उसने कहा परमाणु और अणु के बारे में कोई भेद नहीं करता है। तीसरा उसने बोला कि एक तत्व के सभी गुण कैसे होते हैं? समान होते हैं। थर्ड लाइन बोली थी कि अलग अलग तत्वों के गुण अलग अलग होते हैं, बट उसमें संशोधन किए और क्या कहा कि परमाणु अविभाजित है जिसको हम आगे विभाजित नहीं कर सकते। दूसरा संशोधन था एक तत्व के सभी परमाणु समान नहीं हो सकते। तीसरा था भिन्न भिन्न तत्वों के परमाणु के गुणधर्म समान हो सकते हैं। क्या समान था इसमें? द्रव्यमान। और चौथा था एक तत्व के परमाणु को दूसरे तत्व के परमाणु में बदल सकते हैं। कब? नाभिकीय अभिक्रियाओं में। हम प्रोटॉन से न्यूट्रॉन को भी बना सकते हैं। और ये सिद्धांत परमाणु के अणु और परमाणु के बीच में कोई फर्क नहीं कर पाया। कौन सा? डाल्टन का सिद्धांत, उनमें संशोधन किया गया था। अब हम पढ़ेंगे कि परमाणु क्या होता है, ये बात हमने पढ़ ली थी। परमाणु क्या होता है ये बात हमने पढ़ ली थी। किसने बताया? मेसरी कर्नाद ने के परमाणु अविभाजित कण है जिसको हम आगे विभाजित नहीं कर सकते। फिर डाल्टन ने इसके बारे में बताया, फिर डाल्टन के नियम में संशोधन। परमाणु के बारे में पढ़ लिया तो इसकी स्ट्रक्चर संरचना बजाना जरूरी है। किसी भी आदमी या पार्टिकल्स पदार्थ की हम संरचना जानना चाहते हैं तो उसको क्या करते हैं? तोड़ते हैं, अंदर से तोड़ना पड़ेगा। इसके अंदर क्या क्या है, ये किन पार्टिकल से मिलकर बना होता है, वो हम जानने के लिए अलग अलग वैज्ञानिकों ने अलग अलग अपने सिद्धांत दिए। उनमें से एक नंबर सिद्धांत है थॉमसन मॉडल। कौन सा मॉडल? Thomson model.
इसने बताया कि परमाणु समान रूप से आवेशित, कैसा? समान रूप से आवेशित, अर्थात इसमें जितने धनावेश है उतने ही क्या है? ऋणावेश। ये बात किसने बोली? थॉमसन के। इस मॉडल की इंपॉर्टेंट लाइन के परमाणु कैसा आवेशित होता है? समान रूप से, अर्थात धनावेश, कुल धनावेश बराबर होते हैं किसके? कुल ऋणावेश के। किसके? ऋणावेश के। यह बहुत ही महत्वपूर्ण लाइन है किस मॉडल की? थॉमसन मॉडल की। इसने बताया कि जितने इसमें धनावेश होते हैं उतने ही क्या होते हैं? ऋणावेश। अर्थात पदा परमाणु कैसा होता है? उदासीन। कैसा होता है? उदासीन। यह बहुत ही महत्वपूर्ण बात थी थॉमसन मॉडल की। इसने कहा कि परमाणु समान रूप से आवेशित और एक एंगस्ट्रम, एक एंगस्ट्रम दस की पावर माइनस दस मीटर त्रिज्या का एक ठोस गोला होता है जिसमें धनावेश समान रूप से वितरित रहते हैं और ऋणावेश बीच बीच में कैसे होते हैं? धसे रहते हैं। इसने कहा कि धनावेश तो समान रूप से वितरित हैं और ऋणावेश बीच में कैसे होते हैं? धसे रहते हैं। इसके अंदर ऋणावेश दशा है और ये पार्ट कौन सा है? धनावेशित पार्ट है। इसकी तुलना हम इस प्रकार कर सकते हैं, किसी तरबूज को काटने पर उसमें हमें दो पार्ट दिखाई देते हैं। एक रेड पार्ट्स होता है जिसको इसने क्या बोला? धनावेश। रेड पार्ट को क्या बोला? धनावेश। कौन सा आवेश? धनावेश। कौन सा आवेश? धनावेश। और इसके अंदर जो बीज होते हैं, जो बीज होते हैं उसको इसने क्या बोल दिया? ऋणावेश। क्या बोल दिया? ऋणावेश। किनको बोला ऋणावेश? बीज को। किसको? बीज को। क्या बोला? ऋणावेश। किसने बोला? थॉमसन ने। इसलिए थॉमसन मॉडल से हमें एक ही पॉइंट मिलता है कि परमाणु में धनावेश और ऋणावेश दोनों आपस में बराबर होते हैं, अर्थात धनावेश बराबर ऋणावेश। परमाणु स्थिर रूप से कैसा होता है? उदासीन होता है, ठोस गोला होता है। त्रिज्या कितनी होती है? एक एंगस्ट्रम। बस थॉमसन मॉडल से एक ही क्वेश्चन आ सकता है कि इसने क्या बताया। इसने बताया कि परमाणु में धनावेश और ऋणावेश दोनों क्या होते हैं? कुल धनावेश और पूर्ण ऋणावेश आपस में बराबर होते हैं। परमाणु कैसा होता है? उदासीन, उदासीन। और न तो ये परमाणु का स्थायित्व बता सका और न ही स्पेक्ट्रमी रेखाओं के बारे में बता सका। इसलिए आगे चलकर इस मॉडल को खारिज किया गया और इसमें मॉडिफाइड करने के लिए बोर का मॉडल आता है। इसकी कुछ कमियां रह गई, दो कमियां थी। परमाणु के स्थायित्व के बारे में नहीं बता के परमाणु स्थायी है तो क्यों स्थायी है, और नाभिक के बारे में मैं भी नहीं बताया। इसने बताया कि परमाणु धनावेश होता है, गोला होता है जिसमें धनावेश और ऋणावेश आपस में बराबर होते हैं। किसने कहा? थॉमसन ने। ये ये नहीं बताया कि यहाँ पे नाभिक है, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे प्रोटॉन है। ओके, हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम के बारे में भी नहीं बताया, हाइड्रोजन के स्पेक्ट्रम के बारे में भी नहीं बताया। किसने? थॉमसन ने। इसलिए दूसरा मॉडल आया रेदरफोर्ड्स का नाभिकीय मॉडल। किसका? रेदरफोर्ड्स का। नाभिकीय मॉडल क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसने बताया किसके बारे में? नाभिक के बारे में। तो सबसे पहले नाभिक के बारे में किस साइंटिस्ट ने बताया? रेदरफोर्ड्स ने।
इसने क्या किया, इसने सोने की पतली परत, किसकी? सोने की, ये याद रखना है किसको काम में लिया, सोने को। कौन सा तत्व काम में लिया? सोने का तत्व है। इसको क्या बोलते हैं? सोने का परमाणु पर क्या क्या इसने अल्फा पार्टिकल की बौछार करवाई। किसकी? अल्फा पार्टिकल्स की। ये अल्फा पार्टिकल्स क्या होते हैं ये समझने के लिए इसने क्या कहा कि हीलियम, कौन? हीलियम, जिसका परमाणु क्रमांक कितना होता है? दो, द्रव्यमान कितना होता है? चार, में से दो इलेक्ट्रॉन क्या कर दिए? निकाल दिए। क्या कर दिए? निकाल दिए। तो किसका निर्माण हुआ? अल्फा कण का। और जिस पर चार्ज कितना होता है? प्लस दो, द्रव्यमान कितना होता है? चार, परमाणु क्रमांक कितना होता है? दो। किसका? अल्फा कण का। और ये क्या बन गया? अल्फा कण। किससे बना? हीलियम से। क्या क्या? दो इलेक्ट्रॉन निकाल दिया। तो अल्फा कण पर चार्ज कैसा होता है? धनावेशित। कैसा होता है? धनावेशित। इसको बोलते हैं दी धनावेशित, दी धनावेशित। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि रदरफोर्ड ने कौन से तत्व का प्रयोग किया था? तत्व नाम लिखोगे ए यू अथवा सोना। कौन सा? सोना। और किसका प्रयोग किया था? अल्फा कण का। किसका? अल्फा कण का। और अल्फा कण क्या होता है? धनावेशित, दी धनावेशित हीलियम आयन को हम क्या बोलते हैं? अल्फा कण। दी धनावेशित, धनावेशित हीलियम कण को क्या बोलते हैं? हीलियम कण को क्या बोलते हैं? अल्फा कण। हीलियम परमाणु को क्या बोलते हैं? अल्फा कण। आवेश कितना होता है? दो। इसने क्या कहा, इस अल्फा कण की सोने की पतली परत पर क्या करवाई? बौछार करवाई। इसने अल्फा कण पर, अल्फा कणों की सोने की पतली परत पर क्या करवाई? बौछार करवाई और उसे परीक्षण और उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट लिखे, जिसके बारे में हम पढ़ रहे हैं। क्या कहा, ये बॉक्स लिया, बॉक्स लिया, बॉक्स क्यों लिया? क्योंकि अल्फा कण निकालने के लिए हमें कोई रेडियो एक्टिव तत्व चाहिए। ये कौन सा तत्व है? रेडियो एक्टिव। कौन सा भी रेडियो एक्टिव तत्व ले लेते हैं जो अल्फा कण छोड़ता है। इसको बॉक्स में फिट इसलिए किया ताकि अल्फा कण इधर नहीं जाए, इधर नहीं जाए, इधर जाए, ओनली फॉर एक ही डायरेक्शन में जाए और उसको हम सोने की परत पर बौछार करवा सकें। इसलिए इसने बॉक्स बॉक्स का प्रयोग किया जो लेड का बना होता है। किसका? लेड का। और इसके बोलते हैं लेड बॉक्स। कौन सा बॉक्स? Lead box. ये रेडियो एक्टिव पदार्थ क्या निकालेगा? अल्फा कण। वो अल्फा कण जाके किससे टकरा रहे हैं? सोने की पतली परत से। किससे? सोने की पतली परत से। सोने की जगह हम दूसरी भारी धातुएं भी ले सकते हैं, A G A U C U भी ले सकते हैं।
सोने की परत से अल्फा कण टकराते हैं या नहीं टकराते हैं, इसको देखने के लिए इसने क्या कहा, गोलाकार एक पर्दा ले लिया और जिस पर किसका लेपन कर दिया, जेड एन एस का, जेड एन एस का, ताकि जो भी अल्फा कण इससे टकराएगा और हमें क्या हो गए, चमक दिखाई देगी और हम बता देंगे कि अल्फा कण टकरा रहा है या सीधा जा रहा है। इसके ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं। या अल्फा कण जाके सोने की पतली परत से टकरा कर इस पर्दे से टकराएंगे और हमें दिखाई देंगे। इन प्रेक्षणों के आधार पर उसने बताया कि अधिकांश अल्फा कण कैसे निकल गए, सीधे निकल गए, अर्थात बिना मुड़े। अल्फा कण ऊपर चार्ज कैसा होता है, धनावेशित चार्ज होता है। चार्ज कैसा होता है, धनावेश, धनावेश। चार्ज कैसा होता है, एक बात इससे पहले आप सोचना चाहिए, समान समान आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। क्या करते हैं, प्रतिकर्षित, प्रतिकर्षित। और विपरीत आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं, आकर्षित क्या करते हैं, आकर्षित। समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं और विपरीत आवेश एक दूसरे को क्या करते हैं, आकर्षित। इसने देखा कि अल्फा कण धनावेश है, वो अधिकांश अल्फा कण तो सीधे चले गए, अर्थात अपने पथ से बिल्कुल भी विचलित नहीं हुए। किससे, एक सोने की पतली परत के परमाणु से टकराने के बाद में विचलित नहीं हुए। कुछ अल्फा कण ऐसे थे जो कुछ डिग्री एंगल पर क्या हो गए, अपने कोण से विक्षेपित हो गए, पथ से विचलित हो गए। इससे ये पता चलता है कि ये कण कैसे है, तरंग कैसी है, धनावेशित है। कैसा चार्ज है इस पर, धनावेश, धनावेश। सेम सेम प्रतिकर्षण इसलिए हुआ, इसने यहाँ कौन था, धनावेश था, इसलिए ये इधर मुड़ गया। अगर यहाँ ऋणावेश होता था तो ये किधर जाता, इधर जाता। ओके, तीसरा इसने लिखा कि कुछ अल्फा कण विक्षेपित हुए। तीसरा पॉइंट था कि लगभग बीस हजार अल्फा कणों की इन्होंने बौछार करवाई, किस पर, सोने की पतली परत पर। कितने, बीस हजार। तो एक अल्फा कण ऐसा था, कितना, एक, बहुत ही कम, बीस हजार में से एक, बिल्कुल लेस मात्र, बहुत ही कम नंबर है, और वो एक सौ अस्सी डिग्री कोण पर वापस आ गया। इसका मतलब जैसा गया वैसा घूम के ही वापस आ गया। इसका मतलब यहाँ पे कोई न कोई मौजूद है जो इसको वापस भेज रहा है, लेकिन वापस भेजने वाला बहुत बड़ा भी नहीं है, बिल्कुल छोटा है, बिल्कुल छोटा बोल सकते हैं, क्योंकि बीस हजार कणों में से एक ही कण वापस आया। और इससे क्या नाम दिया था रदरफोर्ड ने, नाभिक। क्या नाम दिया था, नाभिक। आप इसको देखकर बता सकते हो कि नाभिक का चार्ज कैसा होगा, धनावेश। कैसा होगा, धनावेश, क्योंकि ये आने वाली किरण कैसी है, धनावेश, और ये जाने वाला पार्टिकल इससे विक्षेपित हो रहा है, तो समान समान को क्या करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं। और प्रतिकर्षित क्या, इसीलिए ये दूर गया, अगर आकर्षित करता तो ये इसके पास आता। तो नाभिक का आवेश कैसा होता है, धन आवेश। ये बात किसने बोली थी, रदरफोर्ड ने।
क्या देखो, वापस देखो एक बार, इसने अल्फा कणों की सोने की पतली परत पर बौछार करवाई, अधिकांश अल्फा कण सीधे चले गए, कुछ अल्फा कण सूक्ष्म डिग्री कोण पर विक्षेपित हुए और लगभग बीस हजार में से एक बहुत ही कम अल्फा कण कितने डिग्री कोण पर वापस आ गया, एक सौ अस्सी डिग्री, जैसा गया वैसा ही वापस आ गया। अर्थात इसे वहां कोई बेचने वाला था, इसको पार नहीं होने दिया और उसे क्या नाम दिया था, नाभिक। इन प्रेक्षणों के आधार पर रदरफोर्ड ने कुछ परिणाम दिए। उसने बोला कि परमाणु का अधिकांश भाग कैसा होता है, खाली होता है, क्योंकि मैक्सिमम अल्फा कण कैसे हो गए, सीधे निकल गए। कैसे निकल गए, सीधे निकल गए। अधिकांश अल्फा कण क्या हुआ, सीधा निकल गए। यह बात किसने बोली, रदरफोर्ड ने, कि परमाणु का अधिकांश भाग कैसा होता है, खाली होता है। कैसा होता है, खाली होता है। जबकि थॉमसन ने कहा था कि इसका संपूर्ण द्रव्यमान कैसा समान रूप से वितरित होता है, उसको इसने गलत सिद्ध कर दिया। क्या सिद्ध किया कि समान रूप से वितरित नहीं होता है, ओनली फॉर कुछ भाग में वितरित होता है। और उससे क्या कहा, केंद्र, केंद्र में कुछ भाग में। और यहाँ कौन सा आवेश होता है, धनावेश। इस धनावेश इसे बोला क्योंकि अल्फा कणों का चार्ज कैसा होता है, धनावेश, और दोनों दोनों आपस में कैसे करते हैं, प्रतिकर्षित करते हैं, इसीलिए यहाँ से निकलने वाली किरण क्या हुई, विक्षेपित हुई कुछ डिग्री कोण पर। परमाणु के उपस्थित धनावेश भाग अत्यंत छोटा है, छोटा इसलिए क्योंकि बीस हजार कणों में से ओनली फॉर एक कण था जो वापस आया, नहीं तो अगर बड़ा होता तो सभी के सभी कण वापस आ जाते, और थोड़ा बड़ा होता तो दस पंद्रह हजार बीस हजार में से दस हजार तो वापस आते अगर बड़ा भाग होता, लेकिन भाग कैसा है, छोटा। और इस छोटे भाग को इसने क्या बोला था, ना।